हमारे Bastar में निकलने वाली desimushroom की आज सब्जी बनाने जा रही हूँ, जो खाने में बहुत स्वादिष्ट होती है। तो आइए इसकी सब्जी बनाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Nanda Vaishnav, अपने यूट्यूब चैनल Nanda ki cg bastar recipes में आपका स्वागत करती हूं। मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो देखिए हमारे jagdalpur के मार्केट में अब ये निकलने लगी है। इसे Futu भी बोलते हैं और ये desimushroom है वैसे तो, और इसे देसी भाषा में छाती भी बोलते हैं। और जब ये नहीं खिली होती है ना तभी बनाओ तो इसका स्वाद बहुत अच्छा लगता है, और बाद में जब ये खिल जाती है छत्ते के जैसे ना तो उतना अच्छा टेस्ट नहीं लगता है। और इसे बड़े-बड़े टुकड़ों में ही काटना होता है, क्योंकि जब इसको हम कढ़ाई में डालते हैं ना तो एकदम पानी छोड़ने लगता है, तो इसलिए बड़ा टुकड़ा ही काटना है। और यहाँ पर देखिए मैं प्याज काट ली हूँ तीन, और यहाँ पर तेज़ पत्ता ले ली हूँ दो, और अदरक लहसुन का पेस्ट ले ली हूँ, हरी मिर्ची थोड़ी सी काट ली हूँ मैं। आप चाहे तो हर चीज़ का पेस्ट भी बना सकते हैं, या टमाटर को भी कद्दूकस करके ले सकते हैं। मैं ऐसे ही काटी हूँ। यहाँ पर मैंने धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्ची, गरम मसाला, हल्दी और तीखी वाली मिर्ची ले ली हूँ। तो यहाँ पर सब मैंने एक एक चम्मच ली है, बस आधा चम्मच जितना मैं तेज़ वाला मिर्ची को ही कम ली हूँ। यहाँ पर देखिए मैंने Futu को अच्छे से काट लिया है। यहाँ पर देखिए इस तरीके से, मतलब कि हमारा ये छाती जो है उसको काट ली हूँ। हम लोग छाती मतलब इधर के लोग छाती बोलते हैं। और यहाँ पर एक जूड़ी जितना धनिया ले ली हूँ। हम लोग इस तरीके से जो रहता है उसे जूड़ी बोलते हैं। और देखिए यहाँ पर कढ़ाई में तेल डालती थी, तेल हो गई है गरम, तो सबसे पहले लहसुन डाल दी हूँ मैं। ऐसे तो पेस्ट भी डालूंगी लेकिन थोड़ा सा ऐसे कटा हुआ डाल रही हूँ। तेज़ पत्ता भी डाल दी। तो इन सबको थोड़ा सा हम इसका कच्चापन दूर होने देंगे, थोड़ा सा भून जाए ना तब यहाँ अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल दी, जो कि डेढ़ चम्मच जितना है। तो बस इसे अच्छे से हम मतलब भून लेंगे। और देखिए इस तरीके से मैं भून ले रही हूँ। और इतना छटक रहा था ना, मैं क्या बताऊँ, बहुत ज़्यादा ये छटकने लगा था। और यहाँ पर देखिए प्याज और हरी मिर्ची को भी डाल दी और इसे अच्छे से हम मतलब भून लेंगे कच्चापन दूर होते तक थोड़ा सा अच्छे से, लेकिन एकदम इसका जो कलर है एकदम ब्राउन नहीं करेंगे हम, बस इसका कच्चापन दूर करेंगे अच्छे से इसे भूनते हुए से। और बोड़ा की रेसिपी भी मैं डाली हूँ, यदि किसी को देखना है तो मेरे चैनल पे जाकर देख सकते हैं। आमट की भी डाली हूँ, उसकी भी रेसिपी आप देख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए ये अच्छे से भून गई है, बस थोड़ा सा और इसे मैं झारा चला लूँगी, बस इतना ही मेरे को भूनना था, इससे ज़्यादा नहीं। तो यहाँ पर मैं जो सूखे मसाले हैं सारे मैं इसमें डाल दूँगी और इसे अच्छे से भून लेंगे। इसका कच्चापन दूर होते तक अच्छे से इसे हमको भून लेना है। और उसके बाद ही हम आ, मतलब अपना जो Futu है उसको डालेंगे, मतलब desimushroom को। तो देखिए बढ़िया से इसे मैं भून ली हूँ इस तरफ। और यहाँ पर देखिए मैं टमाटर भी डाल दी हूँ और टमाटर को भी मैं आधा मतलब आधा ही इसको पकाऊंगी, एकदम ज़्यादा मतलब गलाऊंगी नहीं, बस थोड़ा सा ही इसका कच्चापन दूर करूँगी मैं, ज़्यादा एकदम ज़्यादा नहीं।
तो ये बहुत अच्छा लगता है। और एक भाई ने मुझे कमेंट भी किया था कि Futu की रेसिपी डालो, तो इसलिए मैं ये डाली हूँ। और एक प्रकार का और Futu आता है जो एकदम बारीक बारीक होता है, उसकी भी जल्दी ही डालूँगी मैं। तो ये देखिए बस डाल दी मैं सभी फुटुओं को और बस इसे अच्छे से मैं मसाले में मिला लूँगी अच्छे से। और इसे बिल्कुल अभी पानी नहीं डालूँगी मैं, इसे ऐसे ही सूखा हमको बढ़िया से मिलाते हुए से पका लेना है, ज़्यादा चलाते हुए से। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है ये। और अभी निकल रही है और अभी शुरुआत में तो बहुत महंगा है, कम से कम 200-300 रुपये है और बाद में ये सस्ता हो जाता है। अभी ही शुरुआत है करके बहुत महंगा मिल रहा है। तो देखिए इस तरीके से। और मैंने बास्ता की भी रेसिपी डाली हुई है, जो बाँस से बनती है बास्ता, उसे भी आपको देखना है तो मेरे चैनल पे जाकर देख सकते हैं। तो देखिए इसे लगातार इस तरीके से मिलाऊंगी मैं। और यदि अभी मैं इसमें ढक्कन लगा दूंगी ना तो एकदम से पानी छोड़ देगा और एकदम नरम हो जाएगा, जो खाने में अच्छा नहीं लगेगा। इसीलिए मैं यहाँ ढक्कन नहीं लगा रही हूँ, क्योंकि मेरा यही तरीका है, मैं ऐसे ही बनाती हूँ। सबका अपना अपना तरीका होता है, है ना। तो यहाँ पर मैं नमक डाल रही हूँ स्वाद अनुसार और इसके अच्छे से हम चला लेंगे। तो देखना अभी इसमें भी बिल्कुल पानी नहीं डाल रही हूँ, फिर भी इसमें से पानी निकलने लगेगी। और ढक्कन लगाकर अभी भी मैं नहीं पकाऊंगी, ऐसे ही पकाऊंगी। तो देखिए बढ़िया से सारी चीज़ें आपस में मिल गई है। तो देखिए इस तरीके से मिला लेना है हमको और ये बहुत अच्छा लगता है। यदि आप लोगों को भी मिलती है तो ज़रूर से आप लोग इसे बनाकर खाइए। तो देखिए यहाँ पर मैं लगातार मिला रही हूँ ताकि कढ़ाई में चिपके नहीं। तो देखिए इसमें से पानी निकलने लगी है, अभी भी मैं इसमें पानी नहीं डाली हूँ बिल्कुल भी। ये, ये अपने ही पानी से पक जाती है, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा हल्का सा रसादार बना रही हूँ आज। तो इस तरीके से। और मैं सूखा वाला कभी बहुत पहले इसकी रेसिपी डाल चुकी हूँ, आप उसे भी देख सकते हैं मेरे चैनल पे जाके। वो थोड़ा अलग तरीके से बनाई हूँ, ये अलग तरीके से। तो ये देखिए इसमें से पानी कितना निकल गया है। तो इसे हम अच्छे से सुखा लेंगे इसके पानी को, और उसके बाद ही हम यदि रसादार बनाना है तो पानी डालेंगे। तो देखिए इसे अच्छे से हम झारा चलाते हुए इसे पका ले रहे हैं इस तरीके से। और इसके आमट की भी रेसिपी मैं पहले डाल चुकी हूँ, यदि आपको देखनी है तो। आमट क्या है? आमट एक प्रकार का खट्टा कड़ी जैसा है जो यहाँ पर हम Bastar में बनाते हैं और चावल को पीस करके उसमें डालते हैं करी के समान, उसको ही आमट बोलते हैं। उसकी रेसिपी मेरे चैनल पे है और Bastar का फेमस है आमट। तो एक बार आप ज़रूर से देखिए, यदि आपको देखना है मेरे चैनल में आकर के ज़रूर देख सकते हैं आप। तो देखिए अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ, आधा गिलास जितना, क्योंकि यदि थोड़ा बहुत भी इसमें नहीं पका होगा ना मशरूम, मतलब हमारा desimushroom, तो वो पक जाएगा। तो यहाँ पर क्योंकि मैं ढक्कन लगाकर इसको बिल्कुल नहीं पकाती हूँ, क्योंकि एकदम गल जाता है तो मेरे को अच्छा ही लगता खाने में।
तो इस तरीके से मैं बनाती हूँ। और मेरी रेसिपी को आप Bastar से देख रहे हैं और चाहते हैं कि Bastar की रेसिपी को और भी आगे लोग देखें, आगे बढ़े, तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा। और जब सब्सक्राइब करेंगे ना तो नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। तो देखिए यहाँ पर ये इतना ही रसा रख रही हूँ मैं, तो यहाँ धनिया डाल रही हूँ। बस ये बिल्कुल पक गई है। वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो जल्द मिलती हूँ एक नई video में एक टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।